एक शंकु का आयतन 1570 सेंटीमीटर क्यूब है। यदि इसके आधार का क्षेत्रफल हम्म शंकु है तो शंकु का ये आधार है, आधार क्या होता है? वृत्त होता है। वृत्त इसका क्षेत्रफल दिया हुआ है और इस पूरे शंकु का आयतन ये दिया हुआ है, तो उसकी ऊंचाई ज्ञात करना, ऊंचाई ये निकालना है हम लोग का, एच निकालना है, क्या हो जाएगा ये बताना है। तो ये इस वृत्त का क्षेत्रफल से तो हमें ऊंचाई मिलने वाला है नहीं, शंकु का आयतन में से हमें ऊंचाई मिल सकता है। तो शंकु का आयतन का सूत्र लगाने के लिए सबसे पहले हमें क्या चाहिए, त्रिज्या निकालना पड़ेगा। तो वृत्त का क्षेत्रफल में से त्रिज्या निकाल लेंगे। इस आधार का क्षेत्रफल हमें दिया हुआ है, ये आधार क्या वृत्त है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो पाई आर स्क्वायर बराबर दिया हुआ है तीन सौ चौदह दिया हुआ है। तो हम यहां से क्या करेंगे, आ, हाँ पाई का मान होता है बाईस बटा सात, यहाँ बाईस बटा सात मत लगाओ, पाई का मान एक और लेते हैं, तीन दशमलव एक चार लेते हैं। यहाँ तीन सौ चौदह दिया हुआ है और इसका मान हम अगर तीन दशमलव एक चार लेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। देखो ऐसे स्क्वायर यहाँ लेंगे, तीन सौ चौदह है, ये पाई है, पाई आर स्क्वायर के साथ गुना हो रहा है, इधर आके बटा में हो जाएगा। पाई का मान हम यहाँ डाल देते हैं तीन दशमलव एक चार, पाई का मान हम लोगों ने तीन दशमलव एक चार ले लिया तो आसानी से बन जाएगा। इसका दशमलव को हम उड़ाएंगे नीचे वाले को, तो ऊपर में क्या करेंगे हम लोग, दशमलव के बाद दो ठो अंक है, यानी एक लगा करके दो ठो जीरो लगाएंगे, मतलब एक सौ से हम गुना करेंगे ऊपर में। नीचे का दशमलव उड़ाएंगे तो ऊपर लगाएंगे, अगर ऊपर वाला दशमलव ऊपर में दशमलव रहे तो ऊपर वाला दशमलव उड़ाएंगे, नीचे लगाएंगे, ठीक है। अब देखो ये 314 ऊपर में 314 नीचे हो गया, कैंसिल हो गया, आसानी। अगर बाईस बटा सात लेते तो फिर दिक्कत हो जाता है। यहाँ से हमको आर मिल गया, मतलब ये हुआ स्क्वायर हटाएंगे रूट के अंदर आएगा 100 और 100 में दो ठो दस है तो एक ठो दस बाहर हो गया, यानी 10 सेंटीमीटर हमारा इस शंकु का त्रिज्या निकल गया, त्रिज्या निकल गया। अब हम क्या करेंगे, शंकु का आयतन का सूत्र लगाएंगे। शंकु का आयतन का सूत्र क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ये शंकु का आयतन हो गया। तो शंकु का आयतन बराबर हम लोग को दिया हुआ है 1570, इतना हम लोग को दिया हुआ है। हम्म चलो हम यहाँ ऐसा करेंगे कि यहाँ पाई का मान यहाँ भी जो है बाईस बटा सात नहीं लेंगे, तीन दशमलव एक चार ही लेंगे यहाँ भी। चलो कर लेते हैं एक बार में, या तो हम इधर भी लेके आ सकते हैं एक साथ में, या यहाँ भी रहने दो। एक बटा तीन पाई का मान तीन दशमलव एक चार, उसके बाद त्रिज्या हमारा दस निकला, तो आर स्क्वायर दो ठो दस, दस गुना दस गुना ये एच रह जाएगा, ये हो गया पंद्रह सौ सत्तर। बड़ा मजेदार है तो। अच्छा यहाँ देखो दस और दस को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ हो जाएगा, और इस एक सौ को हम तीन दशमलव एक चार के साथ गुना करेंगे तो तीन सौ चौदह हो जाएगा। अब यहाँ एच को अकेले छोड़ दो, यहाँ पंद्रह सौ सत्तर लिखो, उसके बाद देखो ये तीन भाग हो रहा है तो इधर आके क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा, उसके बाद बटा में ये तीन सौ चौदह आ जाएगा, चूंकि ये गुना हो रहा है तो इस पर आके भाग लग जाएगा। ठीक है, हाँ अब इसको हम कैसे काटेंगे, दो का पारा में कट जाएगा, दो एक का दो, एक पर एक ग्यारह, पाँच दूनी दस, एक पर चार चौदह, सात दूनी चौदह, ये भी दो का पारा में कट जाएगा, सात दूनी चौदह हो गया, बच गया एक, एक पर सात सत्रह, आठ दूनी सोलह, सोलह में से सत्रह चला, सत्रह में से सोलह गया एक, एक पर जीरो दस, तो दो पाँच से दस। अब ये किसी से नहीं कटेगा, इसको डायरेक्ट करना पड़ेगा। एक सौ सत्तावन का पहाड़ा पढ़ो और उसको काटो। तो एक सौ सत्तावन का पहाड़ा यदि हम पांच बार पढ़ें तो ये कट के पूरा कैंसिल हो जाएगा, यानी कि ऊपर पांच और तीन बच गया, तो पांच गुना तीन करेंगे तो पांच तिया पंद्रह आ गया, पांच तिया पंद्रह, मतलब ये हुआ कि शंकु का जो ऊंचाई निकलेगा पंद्रह सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी।